जब आग लगेगी तो उसमें सब जलोगे। जोगबनी का एक नेता है, वो आके भड़काऊ भाषण देता है। हमारे जिला में अगर किसी प्रकार का घटना घटती है तो उसका जिम्मेवार तेजस्वी होगा। मुस्लिम के बीच जा कर के भड़काऊ करके इस तरह से भड़काऊ भाषण दे करके कि अररिया में रहना है तो हिंदू बन के रहना चाहिए। लेकिन तेजस्वी यादव भड़काऊ भाई, तो हमने हिंदू जो बढ़ता है जात,
अपने बयानों से सुर्खियों में रहने वाले बीजेपी के सांसद प्रदीप सिंह हमारे साथ हैं, हम बातचीत करेंगे क्योंकि लगातार जो इन दिनों बयान दिए थे, बयान देने के बाद जो है काफ़ी सियासत जो है बिहार में देखने को मिल रहा था। लगातार नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने भी कहा था जो अगर मुस्लिमों को कुछ होता है या फिर यूं कह लें जो अगर आप दंगा भड़काने की कोशिश करते हैं ईंट से ईंट बजा देंगे। क्या आप बातों से ऐसा लग रहा था क्या आप कुछ उकसाने वाले लोगों को?
देखिए सबसे पहले तो मेरे स्वभाव में नहीं है दंगा फसाद करना, चूँकि वह हिंदू स्वाभिमान यात्रा था गिरिराज जी का।
हम्म, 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 हम्म,
अब हिंदू की सभा होगा तो हिंदू की बात तो होगी, तो हमने हिंदू जो बढ़ता है जात पात में उसको एकत्रित होने के लिए कहा था।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन तेजस्वी यादव भड़काऊ भाई ऐसा बयान दिया, उनको पूरे वीडियो को, पूरे भाषण को पढ़ना चाहिए, जानना चाहिए कि हकीकत क्या है।
हम्म, हम्म,
तो हमने हिंदू को कहा कि संगठित होने के उद्देश्य से कि अररिया में रहना है तो हिंदू बन के रहना चाहिए, यह भाव था मेरा, न कि किसी धर्म के बारे में, किसी जाति विशेष के बारे में मैंने कहा था।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो तेजस्वी यादव के बयान से वहाँ का जो क्षेत्रीय नेता है, जिनको अररिया का एमएलए बनना है, ऐसे लोग मिल करके यह बात मुस्लिम के बीच जा कर के भड़काऊ करके इस तरह से भड़काऊ भाषण दे करके रोड में प्रदर्शन किया और बिना सूचना का प्रदर्शन किया।
हम्म, हम्म।
कोई भी सभा होगा, मीटिंग होगा या आंदोलन होगा, प्रोसेस प्रोसेसन होगा, तो उसके लिए प्रशासन को सूचित किया जाता है। अब बिना सूचित किया हुआ रोड लोगों रोड में आ गया। इसलिए मैंने कहा कि यदि तेजस्वी यादव इस तरह से बयान देके बिहार में हमारे जिला में अगर किसी प्रकार का घटना घटती है तो उसका जिम्मेवार तेजस्वी होगा और फिर कानून के सलाखों में आएंगे, वो पीछे आएगा।
अच्छा, अब ये बताइए जो क्या आपकी जो सुरक्षा को लेकर के आप बयान दिए थे उसके बाद ही देखने को मिला था जो संदिग्ध व्यक्ति आता है और आपके साथ जो है समस्या हुई थी, अब सुरक्षा जो है वाई कर दी गई आपकी?
हाँ, सुरक्षा तो ईश्वर करता है, ऐसे प्रशासन के द्वारा वो मिला है हमको भाई, परंतु सुरक्षा ठीक है, अपने जगह सही है, ईश्वर ही सुरक्षा करता है, इस भगवान से ज़्यादा बड़ा कोई नहीं होता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
परंतु मैं वो नहीं कहता हूँ, मैं कहता हूँ कि सुरक्षा अलग बात है, गलत बात बोल के एक कौम को भड़काना। और तेजस्वी यादव को मैं कहता हूँ कि पूरे बयान को पढ़ना चाहिए, देखना चाहिए, जानना चाहिए। और दंगा फसाद करके राज्य में लॉ एंड ऑर्डर ख़राब करके वोट का वोट का राजनीति कर रहा है, जिसका मैं निंदा करता हूँ और इस तरह का हरकत न करे। बिहार के लोग या अररिया के लोग अमन चैन लोग हैं, शांति से हम लोग जीने वाले लोग हैं और हम लोग किसी के धर्म के प्रति सभी धर्मों का सम्मान मैं बराबर करता आया हूँ। मेरे संस्कार में नहीं है दंगा फसाद कराना, इस तरह का माहौल गंदा करना, ये विपक्ष के लोग ही किया है और वहाँ के क्षेत्रीय नेता किया है। जोगबनी का एक नेता है, वो आके भड़काऊ भाषण देता है। मैं ऐसे नेता को भी कह देना चाहता हूँ कि जब आग लगेगी तो उसमें सब जलोगे, तो इसलिए अररिया को जलाने का अधिकार नहीं है। तो इसलिए आपको चेतावनी देते हैं और समझा के भी कहते हैं कि किसी को इजाज़त नहीं है दंगा फसाद हिंसा फैलाने का, और हम उसके पक्षधर नहीं हैं। इसलिए राजनीति की बात राजनीति की तरह होना चाहिए।
अच्छा, कल बैठक भी हुई थी, एनडीए की तमाम लोग घटक दल पहुँचे थे, क्या कुछ बैठक में नीतीश कुमार के द्वारा मैसेज दिया गया था?
बैठक में इंडिया गठबंधन की बैठक हुआ और बैठक में निर्णय लिया गया कि जो आने वाला दिन में 2025 में विधानसभा का चुनाव है, तो पुनः एक बार हम पांचों दल के लोग वहाँ थे और माननीय मुख्यमंत्री जी का संदेश था कि हम लोग पांचों दल जैसे पटना में बैठ कर के मीटिंग किए हैं, उसी तरह से जिला वाइज, प्रखंड वाइज और पंचायत वाइज, बूथ वाइज सभी दलों का इंडिया गठबंधन एक साथ हम लोग काम करेंगे। और बिहार में जो विकास हुआ है माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा, उस विकास का चर्चा करेंगे। और पंद्रह साल जो कुशासन रहा और लालू यादव का जो सरकार था, उसके विषय में भी हम लोग बताएंगे। क्योंकि वो पंद्रह साल का जो कार्यकाल रहा, वह जंगल राज कैसा रहा, वो नए पीढ़ी के जो हमारे बच्चे हैं, जो 18 साल, 20 साल, 25 साल का मतदाता है, वह जंगल राज नहीं देखा है। इसलिए उनको भी बताना आवश्यक है, क्योंकि उनका भी संख्या युवाओं का बहुत है, उनको पता नहीं कि जंगल राज क्या था। यह वही परिवार है, वही खानदान है जो पूरे बिहार को जंगल राज में ढकेले हुआ था।
अच्छा, कल का जो बैठक हुआ प्रदीप जी, कई लोग सवाल उठाते हैं मुख्यमंत्री जी को लेकर के, कहते हैं जो भाई घंटों कार्यक्रम मिनटों में खत्म हो जाता है।
अपहरण।
कल का हाव भाव, कल की मीटिंग से क्या लगा जो नीतीश कुमार जी जो है एनडीए इंटैक्ट है, कितना सीट आप लोग लाएंगे?
देखिए, इंडिया इंटैक्ट है, कहीं पे कोई मतभेद नहीं है, हंड्रेड परसेंट पैक्ट है। और मुख्यमंत्री जी का बयान से उन्होंने तो स्पष्ट कहा कि मैं तो एक बार अपने मन से, एक बार किसी के दो एक दो लोगों के बारे में बोले भी हुआ स्पष्ट कि मैं अब जाने वाला किधर नहीं हूँ, वो लोग अच्छे लोग नहीं हैं, जो लालटेन वाले हैं वो गलत था मेरा फैसला, अब मैं कभी जाने वाला नहीं हूँ और मैं यहीं रहूँगा और सब मिल करके बिहार में जो
स्वास्थ्य को लेकर के जो सवाल उठाते हैं विपक्ष के लोग, स्वास्थ्य ठीक नहीं है, कल का कल तो आप मिले भी, कैसा लगा? मुख्यमंत्री जी ठीक
हंड्रेड परसेंट मुख्यमंत्री जी स्वस्थ हैं और कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। हम्म।
कल तो बढ़िया बताए वो, सभी को कहा कि हमने सबके लिए काम किया, हिंदू मुसलमान सबके लिए, अगड़ी पिछड़ी सबके विकास की बात किया है।
हम्म।
तो इसलिए हम लोग विकास का मुद्दा लेके बिहार में जो बदलाव आया पंद्रह अठारह साल में, उस मुद्दा को लेके गांव-गांव और आम मतदाता के बीच जाएंगे और जनता को बताएंगे और पुनः एक बार फिर से बिहार में नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री बनाने के लिए एड़ी चोटी एक करके इंडिया गठबंधन के साथ हम लोग चुनाव लड़ेंगे। अब दोबारा कहीं नहीं जाने वाले।
अच्छा, एक अंतिम सवाल, सुरक्षा जो आपको मिला हुआ है सरकार से, अब सुरक्षा संतुष्ट है या अब और चाहिए?
देखिए, सुरक्षा तो चाहिए ही, क्योंकि बहुत सारे लोग सिर्फ फिरे कई दिनों से, जैसे देश विदेश से भी, बाहर के देशों से भी धमकी आता है और सीधे कहता है कि जान मार देंगे, तो सुरक्षा तो चाहिए। बिहार सरकार ने मुझे सुरक्षा दिया है, परंतु यह कमी है और भी चाहिए। और मैं तो चाहूँगा कि देश स्तर में भी मिलना चाहिए।
मिलना चाहिए।
बिल्कुल, क्योंकि हम लोग तो सांसद हैं, घूमते फिरते हैं, बाहर वाहर जाते आते हैं। कई धमकियाँ बाहर के देशों से और देश के अंदर भी और ज़िले के अंदर से भी। मेरे पास मोबाइल है, रिकॉर्ड है, व्हाट्सएप के द्वारा, सोशल मीडिया के द्वारा कई धमकियाँ दी जा रही है। तो खैर, मैं धमकी उमकी से डरने वाला नहीं हूँ।
तो
जाको राखे सैया मार न सकी है कोई, बाल न बाका कर सके हैं जो जगबैरी होए।
चलिए, तो हमारे साथ प्रदीप सिंह थे, बातचीत कर रहे थे, क्या कुछ कहा बातचीत के माध्यम से वो भी आपने सुना। अगर वीडियो पसंद आए तो आप लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट अपना राय जरूर रखें। सोनू के साथ अंशु जावेटी, पटना।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।